Bunny Kharagosh. Bunny नाम का खरगोश jungle में रहता था। jungle में उसके बहुत सारे दोस्त थे और उसे अपने दोस्तों पर बहुत गर्व था। एक दिन jungle में Bunny Kharagosh ने जंगली कुत्तों के ज़ोर से भौंकने की आवाज़ सुनी। जंगली कुत्ते उसके पीछे पड़ चुके थे और वह बहुत डरा हुआ था। उसने मदद मांगने का फैसला लिया। तब वह जल्दी से अपने मित्र hiran के पास गया और बोला, प्रिय मित्र, कुछ जंगली कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं। क्या आप उन्हें अपने तीखे सींगों से दूर कर सकते हैं? तब hiran ने कहा, यह सही है, मैं कर सकता हूँ, लेकिन अब मैं व्यस्त हूँ, तुम किसी और से मदद मांग लो। तब Bunny Kharagosh मदद के लिए अपने प्रिय दोस्त भालू के पास दौड़ा। तब Bunny Kharagosh भालू से कहता है, मेरे प्रिय दोस्त, आप बहुत मजबूत हैं, कृपया करके मेरी सहायता करें। कुछ जंगली कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं, आप उन्हें भगा दीजिए। Bunny Kharagosh ने भालू से अनुरोध किया। तब भालू ने उत्तर दिया, मुझे क्षमा करो, मैं भूखा और थका हुआ हूँ, मुझे खाने के लिए कुछ खोजना है, कृपया तुम बंदर से मदद मांगो। बेचारा बनी मदद के लिए बंदर के पास दौड़ा। बंदर, हाथी, बकरी और अन्य सभी दोस्त। बनी को दुख हुआ कि कोई भी उसकी मदद करने के लिए तैयार नहीं था। वह समझ गया था कि उसे खुद की मदद खुद करनी होगी। तब वह jungle में एक पेड़ के नीचे छिप गया। जंगली कुत्तों को बनी नहीं मिला। वह दूसरे जानवरों का पीछा करते हुए चले गए। Bunny Kharagosh ने सीखा कि बिना किसी की मदद लिए सर्व की रक्षा करना और जीवित रहना। दोस्तों, कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि खुशियों में तो सभी साथ है, पर असली दोस्त वही है जो दुख में भी साथ दे। दूसरों पर निर्भर रहने के बजाय खुद पर भरोसा करना बेहतर है। धन्यवाद।